हरे कृष्णा, सभी को सादर प्रणाम। श्रीमद् भागवतम महापुराण प्रश्नोत्तरी श्रृंखला पंद्रह में आज हम सभी स्कंद एक अध्याय तीन श्लोक संख्या पाँच, जिसको भक्ति वेदांता स्वामी SrilaPrabhupada द्वारा सृष्टि की रचना को पूरी स्पष्टता के साथ वर्णन करते हुए प्रस्तुत किया गया है, पंद्रह प्रश्नों के माध्यम से यहाँ आज के सत्र में श्रवण करने के पश्चात सही उत्तर देने का प्रयास करेंगे। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज की क्विज के लिए पहला प्रश्न है, गर्भोदकशायी vishnu के पूर्णांश जो विश्व भर के जीवों के परमात्मा हैं, ब्रह्मांड के पालन करता हैं, रिक्त स्थान या vishnu कहलाते हैं। लाल में लिखा है क्षीरोदकशायी vishnu, नीले में लिखा है कारणोदकशायी vishnu, नारंगी में है महाविष्णु और हरे में लिखा हुआ है नारायण। तो जो सही उत्तर है, आप प्रश्न संख्या के साथ सही विकल्प के रंग को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। उदाहरण के लिए इस प्रश्न का उत्तर यदि लाल सही है या नीला सही है या नारंगी सही है या हरा सही है तो 16.r, 16.b, 16.o या 16.g लिख सकते हैं। तो सामान्यतया जिन्हें हम vishnu कहते हैं, जो एक ब्रह्मांड के भीतर के ब्रह्मा vishnu महेश हैं, वो इनमें से किनको कहा जाता है? जिन्हें कहा जाता है वो गर्भोदकशायी vishnu के पूर्णांश हैं और प्रत्येक जीव के हृदय में रहने वाले परमात्मा हैं, ब्रह्मांड के पालनकर्ता भी उन्हें कहा जाता है। इसलिए ब्रह्मा जी के रूप में सृष्टि की रचना करने वाले, vishnu के रूप में पालन करने वाले और शिव जी के रूप में संहार करने वाले, जिस vishnu तत्व की बात हो रही है वो यहाँ पर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, इस ब्रह्मांड के भीतर विभिन्न युगों में होने वाले भिन्न भिन्न असंख्य अवतार क्षीरोदकशायी vishnu से ही उद्भूत होते हैं, ये सत्य है अथवा असत्य है? यदि ये सत्य है तो हमारा उत्तर होगा सत्रह डॉट आर, यदि ये असत्य है तो हमारा उत्तर होगा सत्रह डॉट बी। अगला प्रश्न है, ब्रह्मा vishnu तथा शिव ये तीनों द्वितीय पुरुष गर्भोदकशायी vishnu के ही अवतार हैं, ये सत्य है अथवा असत्य है? तो यदि हमने प्रश्न संख्या सोलह का सही उत्तर दिया होगा तो हमें इस प्रश्न का सही उत्तर पता है कि ये सत्य है अथवा असत्य है। तो एक ब्रह्मांड के भीतर के जो ब्रह्मा vishnu और शिव हैं, ये तीनों द्वितीय पुरुष गर्भोदकशायी vishnu के ही अवतार हैं, ये सत्य है अथवा असत्य है। आगे प्रश्न संख्या उन्नीस में, निम्न में से कौन सा असत्य है? भगवान के रिक्त स्थान है, लाल में लिखा है लीला अवतार, कूर्म, वाराह, मत्स्य अवतार आदि हैं। भगवान के गुणावतार, नीले में लिखा है ब्रह्मा, vishnu, शिव या रुद्र हैं। नारंगी में लिखा है भगवान के vishnu स्वरूप भौतिक प्रभाव से अलग हैं। और हरे में लिखा है सभी असत्य हैं। तो यदि हमें स्पष्ट है कि लाल, नीले, नारंगी में से कुछ असत्य है तो हम प्रश्न संख्या के साथ वो उत्तर लिखेंगे, या यदि हमें लगता है कि लाल, नीला और नारंगी तीनों सत्य है तो इसका अर्थ हुआ कि हरे में जो कहा गया है कि सभी असत्य हैं वो वास्तव में असत्य उत्तर हुआ। तो इस प्रकार ध्यानपूर्वक श्रम पठन करके हम लोग उत्तर देंगे। तो अध्याय तीन के संदर्भ में ये हमारा बीसवां प्रश्न है। आज की क्विज संख्या पंद्रह के संदर्भ में ये हमारा छठा प्रश्न है, क्षमा कीजिए, पांचवा प्रश्न है। शिव जी परमेश्वर तथा जीवों के बीच की स्थिति में है और ब्रह्मा सदैव रिक्त स्थान होते हैं। लाल में लिखा है ब्रह्मा सदैव भगवान के पूर्णांश होते हैं। नीले में लिखा है ब्रह्मा सदैव भगवान से अभिन्न होते हैं। नारंगी में लिखा है ब्रह्मा सदैव जीव तत्व होते हैं और हरे में लिखा है ब्रह्मा सदैव स्वराट होते हैं। तो शिव जी परमेश्वर तथा जीवों के बीच की स्थिति में है, ये सत्य है, और ब्रह्मा सदैव इनमें से क्या होते हैं वो हमें लिखना है यहाँ पर। अगला प्रश्न है, शिव जी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के पूर्णांश हैं। ब्रह्म संहिता में शिव जी का vishnu तत्व से अंतर रिक्त स्थान के समान बताया गया है। तो इस अध्याय के श्लोक संख्या पांच में, स्कंद एक अध्याय तीन श्लोक संख्या पांच के तात्पर्य में SrilaPrabhupada बहुत स्पष्ट कहते हैं कि भगवान शिव सामान्य जीव नहीं है। भगवान शिव वास्तव में पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के पूर्णांश है। भगवत गीता में हमने श्रवण भी किया है। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री krishna के चार तत्व विस्तार में शिव तत्व, vishnu तत्व, जीव तत्व और शक्ति तत्व आता है। और vishnu तत्व से शिव तत्व की जो भिन्नता है उसको ब्रह्म संहिता में उल्लिखित किया गया है। तो इसमें से कौन सा सही उत्तर है? लाल में लिखा है दूध और दही के अंतर के समान है। नीले में लिखा है पानी की एक बूंद और महासागर के अंतर के समान है। नारंगी में लिखा है सूर्य और रश्मि किरणों के समान है। और हरे में लिखा है अग्नि और धुएं के समान है। प्रश्न संख्या बाईस में शिव जी सामान्य जीव नहीं है, भौतिक प्रकृति के प्रत्यक्ष संसर्ग में रहने के कारण भगवान से उनका अंतर है। ये सत्य है अथवा सत्य है? ये समझ के हमें इस प्रश्न का उत्तर देना है। तो आज के लिए हमारा नौवां प्रश्न है, जो सर्वोच्च पुण्यात्मा जीव या भगवत भक्त है, भगवान द्वारा उन्हें सृष्टि करने की शक्ति दी जाती है और वे रिक्त स्थान कहलाते हैं। लाल में लिखा है वे vishnu कहलाते हैं, नीले में लिखा है वे ब्रह्मा कहलाते हैं, नारंगी में लिखा है वो शिव कहलाते हैं और हरे में लिखा है वो महाविष्णु कहलाते हैं। तो इनमें से कौन सा सही उत्तर है?
भगवान द्वारा किन्हें सृष्टि रचने की शक्ति दी जाती है, जो पुण्यात्मा जीव या भगवत भक्त हैं। पर पदवी के हिसाब से, पोस्ट के हिसाब से उन्हें क्या कहा जाता है, वो हमें सही विकल्प के रूप में यहाँ लिखना है। प्रश्न संख्या 24 में, जब ब्रह्मा का स्थान ग्रहण करने योग्य कोई नहीं होता तो भगवान स्वयं ब्रह्मा बनकर इस कार्यभार को संभालते हैं। ये सत्य है अथवा असत्य है? प्रश्न संख्या 25 में, ब्रह्मा के जीवन के एक दिन में कितने मनु शासन करते हैं, कितने मनु होते हैं? लाल में लिखा है 8 मनु होते हैं, नीले में लिखा है 11 मनु होते हैं, नारंगी में लिखा है 12 मनु होते हैं और हरे में लिखा है 14 मनु होते हैं। यहाँ पर एक बात हमें स्मरण रखने की है कि ब्रह्मा जी के जीवन के भी 100 वर्ष होते हैं और ब्रह्मा जी के जीवन के दिनों की गणना हमारे मनुष्यों के सौर वर्षों की गणना में बहुत भिन्न है। एक एक मनु का कार्यकाल कितना होता है, इसको भी हम लोगों ने पहले श्रवण कर रखा है। यहाँ इस तात्पर्य में विशेष रूप से मनुओं की संख्या बताई गई है और उसके पश्चात ब्रह्मा जी की पूरी आयु बताई गई है, तो वो गणना यहाँ प्रस्तुत की गई है। अगला प्रश्न है, हमारे सौर वर्षों की गणना के अनुसार ब्रह्मा जी की आयु रिक्त स्थान वर्ष है। लाल में लिखा है तिरालीस हजार गुणे एक हजार वर्ष है, नीले में लिखा है चार लाख तीस हजार गुणे सौ वर्ष है, नारंगी में लिखा है तिरालीस लाख गुणे एक हजार वर्ष है और हरे में लिखा है चार करोड़ तीस लाख गुणे सौ वर्ष है। तो मैं करोड़ और लाख और हजार में इसलिए व्यक्त कर रही हूँ कि एक दिन की गणना यदि हमें पता है, एक दिव्य युग का यदि हमें स्मरण है, तब हम इस गणना को सही प्रकार से समझ सकते हैं और यहाँ इस तात्पर्य में इसे व्यक्त किया गया। प्रश्न संख्या 27 में अध्याय 3 के और आज के प्रश्नों में 11वें प्रश्न में, वर्तमान युग रिक्त स्थान के अधीन है। लाल में लिखा है स्वयंभुव मनु के अधीन है, नीले में लिखा है तामस मनु के अधीन है, नारंगी में लिखा है वैवस्वत मनु के अधीन है और हरे में लिखा है स्वरोचिष मनु के अधीन है। तो इनमें से किसके वर्तमान युग किसके अधीन है, हमें इसका सही उत्तर लिखना है। प्रश्न संख्या 28 में भगवान के ऐसे अवतार जिन्हें अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त होती है रिक्त स्थान कहलाते हैं। लाल में लिखा है अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त अवतार विभूतियाँ कहलाते हैं। नीले में लिखा है अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त अवतार युगावतार कहलाते हैं। नारंगी में लिखा है अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त अवतार शक्त्यावतार कहलाते हैं। और हरे में लिखा है अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त अवतार लीला अवतार कहलाते हैं। तो सभी भगवान के अवतार हैं, पर कुछ को अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त होती है और कुछ को प्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त होती है। जो अप्रत्यक्ष शक्ति प्राप्त अवतार है उन्हें क्या कहते हैं, वो यहाँ पर हमें सही विकल्प के द्वारा चुनकर लिखना है। तो आज के प्रश्नोत्तरी के अंतिम दो प्रश्नों में भगवान के विभिन्न युगावतारों का रंग भिन्न होता है। निम्न में से कौन सा किसी भी युग के अवतार का रंग नहीं है? लाल में लिखा है काला, नीले में लिखा है लाल, नारंगी में लिखा है पीला और हरे में लिखा है नारंगी। तो कौन सा रंग भगवान के विभिन्न युगावतारों के किसी भी रंग में नहीं आता, उसको हमें यहाँ इन विकल्पों से चुनना है। इसका अर्थ हुआ कि अन्य तीन रंग भगवान के विभिन्न युगावतारों के विभिन्न रंग हैं। प्रश्नोत्तरी संख्या पंद्रह के लिए अंतिम प्रश्न है, किसी भी धूर्त के लिए अवतार बनने की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि लाल में लिखा है अवतार स्वयं घोषणा करते हैं कि वे अवतार हैं। नीले में लिखा है शास्त्रों में भगवान के समस्त अवतारों का उल्लेख मिलता है। नारंगी में लिखा है ऋषिगण शास्त्रों में वर्णित लक्षणों के आधार पर उन्हें चिन्हित कर लेते हैं। और हरे में लिखा है नीला और नारंगी दोनों सही है। तो इसका अर्थ हुआ कि किसी भी धूर्त के लिए अवतार बनने की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि यदि हमें लगता है कि लाल सही है तो अवतार स्वयं घोषणा करते हैं कि वे अवतार हैं, और नीले और नारंगी दोनों यदि में सही है तो हरा सही उत्तर होगा, या नीले या नारंगी में से कोई एक सही है कि शास्त्र में भगवान के समस्त अवतारों का उल्लेख मिलता है तो नीला सही उत्तर होगा, या नारंगी केवल यदि सही लगता है कि ऋषिगण शास्त्रों में वर्णित लक्षणों के आधार पर उन्हें चिन्हित कर लेते हैं तो ये सही उत्तर है। तो इस प्रकार से आज के पंद्रह प्रश्न यहाँ पर समाप्त हो रहे हैं। प्रश्नोत्तरी पंद्रह के उत्तर आपको प्रश्नोत्तरी सोलह के कमेंट बॉक्स में मिल जाएँगे और आज की प्रश्नोत्तरी के कमेंट बॉक्स में आपको प्रश्नोत्तरी चौदह के प्रश्न मिल, प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। तो इस प्रकार से आप अपने उत्तरों की जांच भी कर सकते हैं। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। क्विज यहीं पर समाप्त होती है। हरे krishna.